नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं कि CPK टेस्ट क्या होता है, Creatine Phosphokinase टेस्ट, ये टेस्ट क्यों किया जाता है, ये टेस्ट क्या होता है और इस टेस्ट को करने की क्या आवश्यकता पड़ती है। तो दोस्तों, इस टेस्ट के विस्तृत जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम सी बी सिंह और आप देख रहे हैं Rudra Eye and Health Care YouTube channel. तो दोस्तों, हम बात करते हैं कि CPK blood test. दोस्तों, CPK क्या होता है? एक एंजाइम है जो दिल, दिमाग और मांसपेशी में पाया जाता है। किन बीमारियों में CPK का स्तर बढ़ जाता है? दिमाग, दिल अथवा मांसपेशी की बीमारियों में CPK का स्तर बढ़ जाता है। एक्सीडेंट में मांसपेशियों के कुचले जाने से भी CPK का स्तर बढ़ जाता है। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए रक्त का नमूना, ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है। क्या इस टेस्ट से पहले किसी खास तैयारी की आवश्यकता है? तो दोस्तों, ऐसा नहीं। CPK टेस्ट क्या होता है? इस टेस्ट की मदद से CPK एंजाइम की ब्लड में कितनी मात्रा है इसकी जानकारी मिलती है। क्या बिना बीमारी के भी CPK का स्तर बढ़ जाता है? हाँ, कुछ खास परिस्थितियों में, जैसे पेशेंट की हाल ही में कोई सर्जरी हुई हो, ज़्यादा इंजेक्शन लिए हों या बहुत ज़्यादा कसरत की हो। यानी कि जब भी हमारे शरीर में ब्रेन, हार्ट और मसल्स को कोई क्षति होती है तो CPK का स्तर या लेवल ब्लड में बढ़ जाता है। जैसे मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, इसे हार्ट अटैक भी कह सकते हैं। यह एक हार्ट से जुड़ी समस्या। इस कंडीशन में हमारे हार्ट से जुड़ी ब्लड वेसल्स या नसें हैं, जैसे कोरोनरी आर्टरीज, इन नसों या ब्लड वेसल्स में ब्लॉकेज हो जाता है। CPK Creatine Phosphokinase, यह एक प्रकार का एंजाइम है जो हमारे ब्रेन, हार्ट और मसल्स में पाया जाता है। सीरम CPK टेस्ट के द्वारा यह पता पता चलता है कि हमारे शरीर में CPK एंजाइम की मात्रा कितनी है, जिसके कारण हार्ट के टिश्यू को ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है तो टिश्यू डैमेज हो जाते हैं, यानी कि टिश्यू की डेथ हो जाती है, जिस वजह से CPK की मात्रा हमारे ब्लड में बढ़ जाती है। जैसे मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, यह एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारे मसल्स कमज़ोर हो जाते हैं पोलियोमाइलिटिस, यह पोलियो वायरस से होने वाली एक बीमारी है जिसमें पोलियो वायरस नर्व सेल्स को डिस्ट्रॉय करने लगते हैं। इस स्थिति में भी सीरम CPK लेवल बढ़ जाता है। इसके अलावा कुछ और भी समस्याएं हैं, इन परिस्थितियों में भी सीरम CPK लेवल बढ़ने की संभावना रहती है, जैसे हाल ही में हुई कोई सर्जरी, मरीज द्वारा बहुत इंजेक्शन या बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज, कोलेस्ट्रॉल कम करने वाली दवाओं का सेवन करना। कुछ और कंडीशन जैसे motor neuron disorder, acute cerebrovascular accident, ये भी हमारे ब्रेन से संबंधित बीमारियां हैं, तो इन कंडीशंस में भी CPK का लेवल बढ़ जाता है। अल्कोहल का ज़्यादा सेवन करना, कोकीन का ज़्यादा सेवन करना भी, इससे भी CPK का लेवल बढ़ जाता है। CPK की normal range, normal value of creatinine phosphokinase 60 से 174 inter unit upon litre of blood. अलग अलग लेबोरेटरी में इसका लेवल थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा हो जाता है। अगर सीरम CPK टेस्ट का रिजल्ट नॉर्मल आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में किसी भी प्रकार की मस्कुलर इंजरी और मस्कुलर डैमेज नहीं है। दोस्तों, अगर ये CPK blood test की वीडियो या जानकारी अगर आपकी यूजफुल आपको अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक इस चैनल पर यदि नहीं है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।